मशकाव मैं हूँ यतेंद्र शर्मा उत्तपरदेस के मुख्या मंत्री योगी आदितेनाथ तक्रार के बीच ताज महल का दीदार करने आगरा पहुंच चुके हैं अभी वो ताज महल का दीदार कर रहे हैं ताज महल परिसर में वो करीब आदे घंटे तक रहेंगे ताज महल क के दीदार से पहले उन्होंने डैम का निरिक्षण किया और ताज महल के पश्मी गेट के पास जालू लगा कर सुख्षता अभ्यान की शुरुआतवी की हाल के दिनों में बीज़ोपी विरायक संगी सौम हर्याना के मंत्री अनिल विच ने ताज महल को लेकर तमाम सवाल उ कूल चुके हैं ये पहली तस्वीर पर देख सकते हैं तरो में पर ताज महल का दीदार कर रहे हैं तमाम आरोपों और प्रत्यारोपों के देज़調 और तीünde में आपको दिखा रहे हैं जाम मुख्यं मंत्री योगी आदितानाथ आगरा और पहुच चुके हैं और ताज महल क का दीदार कर रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदितेनाथ ने जालू इस तोरान लगाई स्वच्छता का संदेश और खुद आप देख सकते हैं कुड़ा उठाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं कि एक मैसेज दिया जा रहा है कि जिस तरह से आरोप प्रत्यारोप की जड़ी लगाई जिस तरह से पूरे महाल को गंदा किया गया अब वो खुद जालू लगाकर ताज महल के परिसर में जो आसपास का केंपस है वहां पर स्वच्छता का मैसेज दे रहे हैं खुद कूड़ा उठा रहे हैं यानि कि जो गंदगी उनके नेताओं ने फैलाई पार्टी अब इसको खुद वो सफाई यहां पर प्रतीकात्मक रूप से करते हुए दिखाई दे रहे हैं इस बड़ी भहस पर हमारे साथ तमाम लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ लखनौ से डॉक्टर मुहिद्दीन साब हैं जो समाजवादी पाट्डी के स्पोक्सपरसन है स्य अब यसार जलानी साब हैं जो संग विचारक हैं राष्टे मुस्लिम एकता मन से जुड़े हुए हैं जो हमारे साथ इस्टूडियों में मौना अथर उसेंदेलवी साब हैं चेर्मेन अंजुमन मिनाज-रसूल के जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं मौना साब जो गंदगी नेताओं तो कितना आपको कैसा फील हो रहा है कि गंदगी उठाने का जम्मा योगी साथ का और गंदगी फेलाने का जिम्मा वीचिपी नेताओं का यह दो सबसे बड़ी चीज ही है कि जिससे आपने अपने बेवी कहा कि इसमें मैं नहीं समझता कि यह ताज को लेकि जिस तरीके के विवाद होगे हमके बात माँनी पड़ेगी मैं अभी पहले भी कहा कि चूँकि वे एक अंटराश्टिय विरास्त के तोर पसको देखा जाता और भारती परियटन के अंदर क्योंकि आप एक जिम्मदार पत्रकारे और सरकार को आपका विज़ देते हैं 34% जो शेयर है खाली वो ताज महल का है इसलिए विश्विस्टर के उपर जब से बयान बाजिया हुए और आपने देखा कि अलग अलग अखबारात और पूरी दुनिया में जिस पर चर्चाई हूँ उद्धे पदार मंद्री को सामने आना है पड़ा और कहीन का योगिया सब या दूसरे लोगों की बात है ऐसे लोगों को संजीद्गी से लेने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन जो उन्होंने सवाल उठाया मौलाना सब क्या लगता नहीं कि इतियास को फिर से परिपरे में देखना चाहिए और अगर उन्होंने कुछ सवाल उठाया तो उसका एक निहायोती वो राजपताना थी उनके सगे नाना मामु सारे के साही राजपताना थे उनके हमेशे वजीर आदम साही राजपता तो क्या उस जमाने के जो हिंदू थे वो इतने ज्यादा कायर हो चुके थे उस जमाने की हिंदू तिया दबे कुछले थे कि वो मुठी बर मु इतिहास पे बदलने की बार बार कोईश होती है, संग अपना इतिहास लिखता है, कमुरिस्ट अपना इतिहास लिखते है, खुद उर्दू शाहिरों में अगर शाहिरों में अपने इतिहास की नहीं है, यह देश की इतिहास की बात हो रही है, क्या वो इतिहास को द्वारा से इतिहास की बात में बता रहा हूं आपको हिंदू को कायर बता रहे हो इस जमाने को क्या बता रहा है उस जमाने को आप पर घ्लाइब पर भाइब पर तरीके देख रहा है प्रफ्रक्राइब हैं जुल्म ढ़ाए गए लेगस नारी ने यह का है यह लूग क्या है ये सिर्फ उनुमात प्षैलाने, जो भारत के नो बात को और कुरू को बहुत है का आप प्रक्तितंसे वहां पर्तित कर चाहिए वह घृट है आप अस वक्त के इनियों को काहिर बता लिए जड़ गर्ड़ कर रहा है मीशन के सब्सक्राइब करते हैं और मुझे मेरे एंगर चबाते हैं। कि अगर उस वक्त की स्थित्या कुछ रही होंगी तो जुल्म के सहारे उन्हों आप अपनी बात को जोड़ जोड़ से बोल कर साइब कर साइब का विर आपने बताइए मैंने का आप यह समझतों कि उस वक्त की हिंदू कायर थे यह कहा है चलिए मैं आपको आपकी बाशा मांते हैं एक समाज के लिए समाज के लिए समाज के युगदान के लिए एक काम बता दीजिए कर दो आप बीजेपी को कबर करता है यह बात तो कहीं से भी नियाई यह बात तो कहीं से भी नियाई आप लोगों को यह पता चाहिए कि मैं पीजेपी कबर करता हूं आपके लिए आरूप लगा दो आदे शुट बोलना शुरू करते हैं कि मैंने हिंदों को कायर गाव और फिर आप अपनी बात से पलट रहो अगर कहा दिखाऊ बिल्कुल बिल्कुल दिखाऊंगा बिल्कु या उसका अब पूरा कह सकते हैं एक तरह से मैनेज करने के लिए योगी अदितेनात बार रहे हैं आप पिछले में दो गंटे से इस बात को एक देड़ गंटे से सुन रहा हूं डैमज कंट्रोल डैमज कोई डैमज कंट्रोल की यहा जरूट नहीं यहां का वहां का एक इस मुक्रे मुंत्री मनी योगी अज़ितेनाथ को मेसेच पूरे भारत को पहला मेसेच पूरे बानी तक्राइच पूरे युद तनसे से जो समाजबादी पार्टी के स्पोर्क्सपर्सन है सईयर इसार जलानी साहब है इस्टूडियो से मुस्लिम राश्ट एक ता मंच के नेता है संग विचारा के मुलाना अत्तर उसेन देल्वी साहब है चेर्मेन है अंजुमन मिनाजे रसूल साब के जो हमारे साथ जुड़े हैं सबसे पहले मैं डॉक्टर मुद्दिन साहब के पास चलता हूं मुद्दिन साहब क्या सच में माना जाए कि महबत की निशानी और महबत का पैगाम देने पहुंचे है मुख्यमंत्र योगी आदितनाथ या फिर के वह एक राजनीती है यह देखे योगी आदितनाथ जी जो पहुचे है वो बातिय जनता बातिय का जो डेमेज कोंट्रोल हो उसको कंट्रोल करने के लिए पहुचे हैं क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर जो मेसेज गया क्योंकि मुख्यमंत्र जी का खुद मानना है कि वह आखारांदा की निशानी हैं जी तो पहरे वो कहे चुके हैं और इस तरह से इनके नेता लोग भोल ले हैं तो पूरे जो है देश वीडेश में ये मैसेज गया और उस मैसेज का जब महां इंपक्ट पड़ा जी तब हिंदुस्तान के जो है परदान मंत्री होस्ट में आया और उन्हीं सेम साहब क्या हमारे खड़ी ताज का कहना यह है प्यार का रतीर्थ यहां भी आते रहना समय चलाग ब्रेक का हमारे साथ जो पैनल पूरा महमानों को जुड़ा हुआ था उन सबको बहुत बहुत दन्यवाद हम लोगों से इंडियन उसके साथ जुड़े रहने के लिए और यह तक्रार ज